Hello friends, welcome to Quant Study. My name is Abhishek Pandotra and I am going to give you lectures on J&K history. Examination point of view के हिसाब से J&K history is one of the most important topic और आपको यहाँ से आराम से फोर टू फाइव क्वेश्चंस आ जाएंगे। चलिए अब स्टार्ट करते हैं history of J&K। History of J&K हम इसको तीन पीरियड्स में डिवाइड करते हैं। सबसे पहले आता है एंशिएंट हिस्ट्री, उसके बाद हम पढ़ेंगे medieval history and then modern history. Ancient history के अंदर हम पढ़ेंगे मौर्यन एम्पायर्स के बारे में कि कौन से एम्पायर का यहाँ पे रूल था और उस उन्होंने क्या क्या यहाँ पे चेंजेस लाई, क्या क्या बिल्ड किया। उसके बाद हम पढ़ेंगे कुषाण एम्पायर के बारे में और उसके बाद हम पढ़ेंगे करकोटा डायनेस्टी के बारे में। चलिए आप आप स्टार्ट करते हैं एंशिएंट हिस्ट्री। एंशिएंट हिस्ट्री को पढ़ने से पहले हमें KASHMIR की एक बुक है जिसका नाम है राजा तरंगिणी, जिसको ट्वेल्थ सेंचुरी में एक कश्मीरी पोइट और ऑथर हुआ करते थे जिनका नाम था कल्हाना, जिन्होंने KASHMIR की हिस्ट्री के ऊपर ये बुक लिखी थी जिसको राजा तरंगिणी के नाम से जाना जाता है और river of kings. This is the most important book जिसमें KASHMIR की पूरी हिस्ट्री के बारे में लिखा गया है और इसको उन्होंने संस्कृत में लिखा था बिटवीन 1148 टू 1149 में। आपको यहाँ से एक क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम्स में, वो ऐसे पूछ सकता है आपसे कि who wrote the book Raja Tarangini या also who is the author of the book Raja Tarangini. ये ऐसे भी आ सकता है कि in which language he wrote it and in which period. ठीक है, तो ये आपको अंडरलाइन कर लेना सब कि, कि क्या एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से ये सब कुछ आपको अंडरलाइन कर लेना है। The earlier name of Kashmir was Kashyamar and Kashyapura, जिसको रखा गया था एक फेमस सेंट होते थे इंडिया में जिनका नाम था कश्यप ऋषि। वो KASHMIR में आए थे, उन्होंने KASHMIR को डिमोन से बचाया था, जिसके बाद यहाँ के लोग, यहाँ लोग आके बस सेटल हो सके और उसके बाद वहाँ यहाँ के लोगों ने इस एरिया का नाम रख दिया कश्यपमर। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे कि KASHMIR पे किस किस रूलर ने रूल किया है और किस पीरियड में किया है। सबसे पहले यहाँ पे जिस एम्पायर ने रूल किया था वो थे मौर्यंस। मौर्यंस में जिस एम्पायर ने रूल किया था उनका नाम था अशोका। अशोका के बारे में आप सब जानते ही होंगे, he is the great Mauryan emperor and he was the devotee of or follower of Buddhism. उन्होंने बुद्धिज़्म को बहुत ही फॉलो किया था, जिसके बाद वो पीस के ट्रैक पे चले गए थे और they एंड देन उन्होंने सब वॉर वूर पे पार्टिसिपेट करना छोड़ दिया था, वो पीस के रास्ते पे चले हुए थे। एंड जब वो यहाँ पे थे उन्होंने यहाँ पे भी KASHMIR पे भी बुद्धिज़्म को लेके आए थे। And during the tenure of Ashoka उन्होंने एक ओल्डेस्ट सिटी थी जो श्रीनगर की है पदरे था, उसकी फ़ोन उसको फ़ोन किया था और एक बहुत शिवा टेम्पल को यहाँ पे बिल्ड किया था बिजेश्वरी में, जहाँ जिसको आज बिजबेहरा के नाम से जाना जाता है, और जिसकी वजह से जो लोकल पीपल थे वो उनकी तरफ ज़्यादा से ज़्यादा उनको फॉलो करना शुरू हो गए। और till that fourteen century Mauryan dynasty यहाँ पे रूल करती थी। And after the fourteen century यहाँ पे कुशन्स आ गए। जब मौर्यंस चले गए उसके बाद कौन आ गए? कुशन्स। कुशन्स में किसने यहाँ पे रूल किया था सबसे पहले KASHMIR पे? वो, वो थे Kanishka. Kanishka had rule KASHMIR. उन्होंने KASHMIR पे सबसे पहले रूल किया था कुशन एम्पायर में, और एक न्यू सिटी फॉर्म की थी जिसका नाम रखा उन्होंने कनिष्कपुर। और यहाँ पे उन्होंने आके बहुत सारे मंदिर और बिहारिस भी बनाए थे, ठीक है। बहुत सारे स्कॉलर्स कहते हैं कि जो कनिष्क थे, उनके एम्परर थे कुशन्स के कनिष्क, उनके अंदर एक बहुत बड़ी काउंसिल हुई थी जिसको Buddhist church, great council of Buddhist church के नाम से जाना जाता है। वो कहाँ पे हुई थी? कुंडलवन में, जो कहाँ पे पड़ता है? नियर शालीमार गार्डन के पास पड़ता है, ठीक है। कुशन एम्पायर के बाद जहाँ पे आए थे Karkota dynasty. Karkota dynasty, Karkota dynasty को किसने फ़ोन किया था? वो थे Durlabh Vardhan. Durlabh Vardhan, underline this name, this is important. और इन्होंने कौन से पीरियड में किया था? ए डी सिक्स टू फाइव से लेके सिक्स सिक्स वन तक। ये वही time था जब यहाँ पे एक चाइनीज पिलग्रिम आए थे, Hiuen Tsang. Please correct it, it is Tsang, T S A N G. और उन्होंने विजिट किया था KASHMIR वाया बारामूला, ठीक है, दिस इज इंपॉर्टेंट। और यहाँ पे उन्होंने स्टडी की थी, यहाँ पे आके उन्होंने बुद्धिज़्म को फॉलो किया था चाइनीज़ पिलग्रिम ने, और उन्होंने भी हिस्ट्री के ऊपर फिर पूरी KASHMIR की हिस्ट्री के ऊपर एक उन्होंने बुक लिखी थी। जब वो उस time पे क्या होता था, करकोटा डायनेस्टी में हिंदूज़ को यहाँ पे आना अलाउड नहीं था, हिंदूज़ एंटर नहीं कर सकते थे स्टेट में। करकोटा डायनेस्टी ने KASHMIR को उसका सबसे बड़ा रूलर दिया जिसका नाम था ललित आदित्य मुक्तापीड, जिन्होंने सेवन टू फोर से लेकर सेवन सिक्स वन एडी तक यहाँ पे रूल किया। उन्होंने बहुत सारी कंट्रीज़ को जीता एशिया में, जैसे ईरान हो गई, तिब्बत हो गई, कुवैत हो गई, और भी बहुत सारी थी। और इंडिया में भी बहुत सारी स्टेट्स पे कब्जा किया, जैसे पंजाब हो गई, गुजरात हो गई, कन्नौज हो गई, और बहुत सारी हैं। After the death of Lalit Aditya Muktapida, जब उनकी डेथ हो गई नियरली उसकी कोई फोर हंड्रेड ईयर्स के बाद राजा तरंगिणी लिखी गई कल्हाना जी के द्वारा, ठीक है।
और ललित आदित्य मुक्तापीड़ ने KASHMIR में एक सेक्रेड श्राइन बनाई थी जिसका नाम था खीर भवानी, और उन्होंने उनको नाम दिया परिहासपुर। परिहासपुर के नाम से उसको नाम दिया गया खीर भवानी जी को। और कराकोटी डायनेस्टी जो एंड हुई थी वो हुई थी ऑलमोस्ट 855 टू 856 एडी में। यही था, this is a whole lecture about ancient history of J and K. I hope आप सबको समझ आ गया होगा। इफ़ यू गाइस कोई भी डाउट है अगर आपको तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। चलिए अब हम इस पर क्वेश्चंस करते हैं इस टॉपिक पे, जो आपको थोड़ा हेल्पफुल हो जाए, हेल्पफुल होंगे कि कैसे एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे, थोड़ा आपको पैटर्न का भी पता चल जाएगा कि किस लेवल पे क्वेश्चन आएंगे। आपको ज़्यादा डीप नहीं पढ़ना, आपको थोड़ी नाम पता होना चाहिए कि कौन से एम्पायर में किस एम्परर ने रूल किया है और क्या time पीरियड था, उन्होंने क्या क्या फेमस चीज़ें बनाई है। बस आपको मेन मेन थोड़ा थोड़ा पता होना चाहिए। यही आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए इनफ है। चलिए लेट्स स्टार्ट द क्वेश्चंस। सबसे पहले आ गया कि who wrote the book Rajatarangini. जैसे आपने मैंने पहले बताया था कि ट्वेल्थ सेंचुरी में राजा तरंगिणी लिखी गई थी, किसके द्वारा? कल्हाना जी के द्वारा। अगर मैं आपसे पूछूं कि ये कौन सी लैंग्वेज में लिखी गई है तो आप मेरे को बता सकते हो? Please write it in the comment box. Next question है, which famous Chinese pilgrim visited Kashmir? कौन से चाइनीज जो पिलग्रिम थे जिन्होंने KASHMIR को विजिट किया था उस time, उनका नाम था Hai Zhang. Hai Zhang, please note it, Hai Zhang. उसके बाद आता है कि कराकोटा डायनेस्टी को किसने फ़ोन किया था? कराकोटा डायनेस्टी को फ़ोन किया था दुर्लभ वर्धना ने। किसने? दुर्लभ वर्धना ने। इसका time पीरियड भी है, वो भी आप नोट डाउन कर लेना, मैंने आपको पीछे मेंशन किया है, प्लीज़ ये सब इंपॉर्टेंट है। और कराकोटी डायनेस्टी ने KASHMIR को सबसे बड़ा रूलर दिया, जिनका क्या नाम था? ललित आदित्य मुक्तापीड़। वो भी आप अच्छे से नोट डाउन कर लेना, उसको भी याद रखना। अकॉर्डिंग टू द हिस्टोरियंस कि what was the earlier name of Kashmir? Historian के हिसाब से KASHMIR का अर्लियर नाम क्या था? क्या नाम था? मैंने आपको पढ़ाया, आप सबको पता होगा। उनका अर्लियर नाम था कश्यप मर एंड कश्यप पुरा, जो आप जानते हो किसके नाम पे पड़ा था? कश-, कश्यप ऋषि जी के नाम पे पड़ा था। ये सारे क्वेश्चंस वही हैं जो आज मैंने आपको टॉपिक पढ़ाया है, ये सब उसी पे से बेस्ड है। ऐसे क्वेश्चन आपको एग्जाम में आएंगे। This is important exam, this is important according to the examination point of view. So आप सब इसको ध्यान से पढ़ना और नोट डाउन कर लीजिए। Which Mauryan emperor bring Buddhism to Kashmir? कौन से एम्परर ने KASHMIR में बुद्धिज्म को लेके आए थे? वो थे Ashoka, the great Mauryan emperor Ashoka.
इसी के साथ हमारी आज की वीडियो यहीं पे ख़त्म होती है। Thank you friends, I hope कि आप सबको ये वीडियो पसंद आई होगी और मैं आगे भी आपके लिए ऐसे ही लेक्चर्स लेते रहूँगा। इफ़ अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में मेरे को बताइएगा कि, कि आपको ये वीडियो कैसी लगी।